हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ठीक होंगे और बढ़िया होंगे, अपनी pregnancy को एंजॉय करते होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सिक्स मंथ में ऐसे कौन-कौन से symptoms होते हैं जिससे आप जान सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा शिशु बेटा है या बेटी है। तो दोस्तों, आपके अंदर ऐसे symptoms अगर आपको नज़र आते हैं जो लड़का होने पर माने जाते हैं, वही हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, ऐसे कौन से जो symptoms हैं जो बेटा होने पर काफ़ी हद तक सही माने गए हैं और जो हमारी बुज़ुर्ग महिलाएं हैं वो यही symptoms को देखकर अंदाज़ा लगा देती हैं कि लड़का है या लड़की है। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, इस वीडियो को पूरा वॉच करना है ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके वीडियो देखकर। हर महिला के मन में ये क्यूरियोसिटी होती है जानने की कि आने वाला मेहमान बेटा है या बेटी है। आपकी क्यूरियोसिटी को कम करने के लिए इस वीडियो को बनाया है। दोस्तों, हमारा चैनल किसी भी प्रकार से जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा नहीं देता है, आप इस बात का ख़ास ख्याल रखिएगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, पास में बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए ताकि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। चलिए जानते हैं उन लक्षणों के बारे में जो बेटा होने पर बिल्कुल सही माने जाते हैं अगर आपका सिक्स मंथ चल रहा है। सिक्स मंथ लगते ही अगर आपके बॉडी में किसी भी प्रकार की एलर्जी होने लगती है, किसी भी प्रकार का रैशेस होने लगते हैं और आपके पैरों में भी किसी तरह की एलर्जी होने लगती है दोस्तों, तो ये एक संकेत होता है, ये बेटा होने का होता है दोस्तों। तो आप मान सकते हैं कि आपने baby boy कंसीव किया है। काफ़ी महिलाओं में ये लक्षण देखा गया है और निन्यानवे परसेंट सही भी रहा है दोस्तों। आप इससे एक अनुमान लगा सकते हैं कि एलर्जी का होना या किसी प्रकार के रैशेस बॉडी में होना, ये एक बेटा होने का संकेत होता है। गाइस, अगला लक्षण जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये भी काफ़ी हद तक महिलाओं में सही रहा है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपका सेकेंड सेमेस्टर है, अगर आपकी सीधे पैर की नस चढ़ जाती है, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके सीधे पैर की नस pregnancy के दौरान कभी-कभी चढ़ जाती है या डेली चढ़ जाती है दोस्तों, तो ये भी एक संकेत काफ़ी हद तक महिलाओं में देखा गया है। ये अनुमान लगाया गया है कि ये एक बेटा होने का संकेत माना जाता है। दोस्तों, सिक्स मंथ में अधिकतर महिलाओं को अंदाज़ा लग जाता है और देख के ही महिलाएं बता देती हैं, आसपास की महिलाएं बता देती हैं कि क्या होने वाला है, वो क्या चीज़ पेट को देखकर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका पेट नाभि के नीचे आपको उभरा हुआ सा अगर आपको लगता है और आपके पेट का शेप आपको लंबे में दिखाई देता है, सुराई की शेप में भी आपका पेट नज़र आता है, गोल नहीं है आपका पेट, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है ये भी एक संकेत बिल्कुल सटीक रहता है लड़के में। तो आप इससे भी एक अनुमान लगा सकते हैं। अगला संकेत भी काफ़ी प्रेग्नेंट महिलाओं में देखा गया है, baby boy हुआ है। अगर आपके पैर ठंडे हो रहे हैं, ठंडे से आपको लग रहे हैं, पसीज रहे हैं दोस्तों, तो ये भी एक इंडिकेशन बेटा होने पर अक्सर नज़र आने लगता है। गाइस baby boy कंसीव किया है तो चेहरे पर पिंपल निकलना, मस्से हो जाना, pregnancy के दौरान फेस पर पिगमेंटेशन हो जाना या फिर आपका फेस डल पड़ जाना दोस्तों, तो ये भी एक संकेत बेटा होने का माना जाता है। तो इस वीडियो में हमने आपको लड़के होने के symptoms दोस्तों बताए हैं, शेयर किए हैं, जो काफ़ी महिलाओं में सही माने जाते हैं और सही रहे हैं दोस्तों। लेकिन इस वीडियो को सीरियस बिल्कुल मत लेना, हर किसी की बॉडी अलग होती है, symptoms अलग होते हैं, बेटा हो या बेटी दोनों आपके ही होते हैं दोस्तों। लेकिन इस symptoms को, इस वीडियो को आप एक इंजॉय के तौर से ही अपनी pregnancy के दौरान लेना, बिल्कुल भी सीरियस मत लेना दोस्तों। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा।